हमारे देश वास्यों, आम तोर पर हमारे देश में सरकारों की पहचांद ये बनती रही कि सरकार ने फलाने इलाके के लिए क्या किया, फलाने वर्ग के लिए क्या किया, फलाने समू के लिए क्या किया, आम तोर पर क्या दिया, कितना दिया, किसको दिया, किसको मिला, उसी के आश पास सरकार और जन्मानस चलते रहे और उसको अच्छा भी माना गया, मैं भी शाहिद उस समय की मांग रही होगी, आवश्यक्ता रही होगी, लेकिन अब किसको क्या मिला, कैसे मिला, कब मिला, कितना मिला, इन सब के रहते हुए भी, हम सब मिल करके देश को कहां ले जाएंगे, हम सब मिल करको देश को कहां पहुचाएंगे, हम सब मिल करके देश के लिए क्या एचिव करेंगे, इन सपनों को ले करके जीना, जूजना और चल पढ़ना, ये समय की मांग है, और इसलिए फाइव ट्रिलियन डॉलर एकॉनामी इसका सपना संजोया है 130 करोर देशवासी अगर छोटी-छोटी चीजों को लेके चल पड़े तो फाइव ट्रिलियन डॉलर एकॉनामी कईयों को मुष्खिल लगता है वो गलत नहीं हो सकते हैं लेकिन अगर मुष्खिल काम नहीं करेंगे तो देश आगे कैसे बढ़ेगा मुष्खिल चुनावतियों को नहीं उठाएंगे तो चलने का मिजाद कहां से बनेगा मनों बेज्ञानिक दुरुस्टी से भी हमने हमेशा उंचे निशान रखने चाहिए और हमने रखा है लेकिन वो हवा में नहीं है आजादी के सत्तर साल बात हम दो ट्रिलियन डॉलर एकॉनामी पर पहुंचे थे सत्तर साल की हमारी विकांस यात्रा ने हमें कि दो ट्रिलियन डॉलर एकॉनमी में पहुचाया था । लेकिन 2014 से 2019 में पांच साल के भीतर-भीतर हम लोग है दो ट्रिलियन से 3 ृ ट्रि पहुंच गए एक ड्रिलियन डॉलर हमने जोड दिया अकर पांच साल में सत्तर साल में जो हुआ उसमें इतना बड़ा जंप लगाया तो आने वाले पांच साल में हम फाइव ट्रिलियन डॉलर एकॉनमी बन सकते हैं और ये सपना हर हिंदुस्तानी का होना चाहिए और जब इकौना भी बढ़ती है तो जीवन भी बहतर बनाने की सुविदा बनती है चोटे से चोटे वेक्ति के सपनों के साकार करने के लिए अवसर पैदा होते हैं और ये अवसर पैदा करने के लिए देज के आर्थिक सेक्ण में हमें इस बात को आगे ले जाना है जब हम सपना देखते हैं कि आजादी के 75 साल हिंदुस्तान में कोई परिवार गरीब से गरीब भी उसका पक्का घर होना चाहिए जब हम सपना देखते हैं कि आजादी के 75 साल जाब करें तब देश के हर परिवार के अंदर बिजली होनी चाहिए जब हम सपना देखते हैं कि आजा ब्रोडबेंड की कनेक्टिविटी हो लॉंग डिस्टन्स एजुकेशन की सुवीदा हो यह सारे जब सपने देखते हैं हमारे समुद्री संपती ब्लू एकोनामी इस खेत्र को हम बल दें हमारे मच्पारे भाईयों बेहनों को हम ताकत दें हमारा किसान अन्न दाता है उर्जा अंदर क्यों न बनें दुनिया के हमारे अंदर हमारे किसानों के द्वारा पैदा की हुई चीजों का दंग का क्यों न बजें इन सपनों को ले करके हम चलना चाहते हैं